Hello students, welcome to upciss O level M3 R5 series का लेक्चर नंबर 41 है और अभी तक हम पिछले वीडियोस में Python function, recursion and lambda function के बारे में कंप्लीट कर चुके हैं और अब हमारा अगला टॉपिक है python scope. तो चलिए यहाँ पर स्कोप को समझते हैं कि ये क्या है। तो a variable is only available from inside the region it is created, this called scope. यानी कि जब हम एक वेरिएबल को क्रिएट करते हैं तो उस वेरिएबल को हमने जिस स्कोप में क्रिएट किया होगा उसका जो स्कोप होगा बस वहीं तक होगा, ठीक है। इसको समझते हैं थोड़ा सा। तो स्कोप जो हमारा होता है ये चार तरह से होता है, यानी कि इसके फोर टाइप होते हैं, L E L E G B, ठीक है। एल ई जी बी यानी कि local, enclosed, global and built in. इसके बारे में वैसे तो हम एल ई जी बी के रूल के बारे में आगे पढ़ेंगे, मॉड्यूल इसका चैप्टर है पूरा, तो यहाँ पर एल ई जी बी के रूल आगे हम पढ़ेंगे, लेकिन अभी यहाँ पर हम इसमें से लोकल एंड ग्लोबल इन दोनों के बारे में समझेंगे, ठीक है। लोकल एंड ग्लोबल के बारे में, बाकी इनक्लोज्ड एंड बिल्ट इन के बारे में हम आगे समझेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं local scope की, यानी local scope क्या होता है। A variable created inside a function belong to the local scope of that function and can only be used inside that function. यानी कि एक वेरिएबल को हम अगर फंक्शन के अंदर क्रिएट करते हैं तो उसका स्कोप जो होता है वो local scope होता है और उसे हम सिर्फ उसी फंक्शन के अंदर यूज कर सकते हैं। जैसे हमने फंक्शन आपको पढ़ाए हैं और आपको पता है कि फंक्शन किस तरह से डिफाइन होता है, तो यहाँ पर हमने एक फंक्शन डिफाइन किया माई फंक नाम का और इसमें यहाँ पर हमने एक्स नाम का एक वेरिएबल असाइन किया जिसकी वैल्यू यहाँ पर हमने रखी 300, ठीक है। तो ये जो एक्स वेरिएबल है इसका स्कोप सिर्फ इसी फंक्शन के अंदर है, ठीक है, इसी फंक्शन के अंदर है। इसका मतलब क्या हुआ, चलिए तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझते हैं। तो यहाँ पर हम ओपन करते हैं विजुअल स्टूडियो कोड। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम एक फंक्शन डिफाइन करते हैं। यहाँ पर हमने एक फंक्शन डिफाइन किया माई फंक या किसी भी नाम का, तो यहाँ पर हमने माई फंक नाम का एक फंक्शन डिफाइन किया और इसमें भी आर्गूमेंट या पैरामीटर रखें ना रखें इससे फर्क नहीं पड़ता। हमें यहाँ पर आपको लोकल एंड ग्लोबल का मतलब समझाना है, बाकी चीज़ें तो यहाँ पर हम समझ चुके हैं। तो यहाँ पर हमने x नाम का ही एक वेरिएबल बनाया और इसमें हमने वैल्यू असाइन कर दी 100, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि जो हमारा x नाम का वेरिएबल है इसको हम सिर्फ अपने इसी फंक्शन में, जो हमारा माई फंक नाम का फंक्शन है, इसी स्टेटमेंट में यहाँ पर इसका जो स्कोप हमारा बना ये ब्लॉक ऑफ स्कोप बना, यानी कि ये local scope है, ठीक है। अगर हम x को बाहर यूज करना चाहें तो नहीं यूज कर सकते। जैसे यहाँ पर हम फंक्शन को कॉल करते हैं माई फंक, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया, माई फंक नाम के फंक्शन को कॉल किया, तो अभी तो यहाँ पर रिटर्न कुछ नहीं देगा क्योंकि यहाँ पर हमने ना ही इससे कुछ रिटर्न लिया है ना ही प्रिंट। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, x को प्रिंट करते हैं। हमने क्या किया, x को प्रिंट कर लिया, इसको सेव करते हैं, प्रोग्राम रन करेंगे तो रिजल्ट यहाँ पर आ रहा है 100, ठीक है, क्लियर है। लेकिन यहाँ पर अगर हम ये सोचें कि x नाम का वेरिएबल तो हमने यहाँ पर बनाया है, तो एक काम करते हैं कि यहाँ पर हम प्रिंट करते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम प्रिंट करते हैं x plus two, x plus two यानी कि x में क्या है ऑलरेडी 100 और प्लस टू यानी कि रिजल्ट क्या आना चाहिए, 102 आना चाहिए। तो यहाँ पर ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। यहाँ पर चलिए इसको सेव करते हैं और रन करके दिखाते हैं।
देखिए यहाँ पर एरर आ रही है नेम एरर, यानी कि यहाँ पर बता रहे हैं कि x is not define, जबकि यहाँ पर हमारे सामने जो x है ये डिफाइन है। लेकिन जैसा कि हमने बताया कि अगर हम किसी वेरिएबल को किसी फंक्शन के अंदर डिक्लेयर करते हैं या बनाते हैं तो उसका जो स्कोप होता है वो local scope होता है और उसको हम फंक्शन के बाहर नहीं यूज कर सकते। और अगर यहाँ पर हम x को एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं, इसका मतलब ये हम बाहर ग्लोबली एक्सेस कर रहे हैं, जबकि ये वेरिएबल हमारा लोकली अवेलेबल है। ठीक है, अगर हम चाहें तो यहाँ पर x प्लस टू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो जब यहाँ पर हम अपने फंक्शन को कॉल करेंगे तो यहाँ पर ये x प्लस टू होगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, देखिए यहाँ पर 102 आ गया। तो लोकल वेरिएबल क्या होते हैं या फिर local scope क्या होता है ये आपको समझ आ गया होगा। तो x नाम के वेरिएबल को हम सिर्फ इसी फंक्शन में यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई। लेकिन जो हमारे ग्लोबल वेरिएबल होते हैं, अब ग्लोबल वेरिएबल कौन से होते हैं, तो जो बिना किसी फंक्शन यानी कि जो हम बाहर यहाँ पर डिफाइन करते हैं, जैसे यहाँ पर हमने y नाम के वेरिएबल में 50 असाइन कर दिया, तो अब ये जो हमारा y नाम का यहाँ पर वेरिएबल है, इसका जो स्कोप है ये global scope है, यानी कि इसको हम किसी फंक्शन में भी यूज कर सकते हैं, इस फंक्शन में यूज कर सकते हैं या किसी दूसरे फंक्शन में यूज कर सकते हैं, या फिर इसको हम इस अपने पूरे प्रोग्राम में, इस पूरी फाइल में कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो इस वेरिएबल का जो स्कोप है ये क्या है, global scope है। और यहाँ पर आपको हम जो चीज़ें local scope and global scope के बारे में बता रहे हैं ये आराम से समझ लेना, क्योंकि इससे रिलेटेड O level में एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, लगभग दो से तीन नंबर या चार नंबर तक पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, लोकल एंड ग्लोबल को अच्छी तरीके से समझ लेना है। तो यहाँ पर लोकल आपको समझ आ गया होगा कि हम x को फंक्शन के बाहर यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, और y को तो हम यूज़ कर सकते हैं। अगर यहाँ पर हम x प्लस वाई करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर इसको हमने सेव किया और यहाँ पर रन करेंगे तो आप देखेंगे 150 आ रहा है, यानी कि ग्लोबल वेरिएबल को हम यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं। क्लियर है, तो ये चीज़ क्लियर हो गई। आगे बढ़ते हैं नोट्स की तरफ। फिर उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं फंक्शन इनसाइड फंक्शन, यानी कि जब हम एक फंक्शन के अंदर दूसरे फंक्शन को यहाँ पर हम बनाते हैं तो क्या यहाँ पर हम इसको एक्सेस कर सकते हैं, ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। तो चलिए यहाँ पर हम फंक्शन के अंदर एक फंक्शन को यहाँ पर हम डिफाइन करते हैं, फिर उसके बाद इसका प्रैक्टिकल आपको समझाते हैं, तो यहाँ पर चीज़ें आपको क्लियर होंगी। तो हमने क्या किया, यहाँ पर एक फंक्शन यहाँ पर हम डिफाइन करते हैं, तो यहाँ पर इसी के नीचे हमने एक फंक्शन डिफाइन किया डेफ, और यहाँ पर हमने माई फंक टू नाम का एक फंक्शन डिफाइन कर दिया। ठीक है, माई फंक वन नाम का, यहाँ पर ये माई फंक है और यहाँ पर हमने क्या किया, माई फंक वन नाम का एक फंक्शन डिफाइन किया और कॉलन। और अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, तो यहाँ पर हमने एक स्टेटमेंट प्रिंट की माई फंक वन, यानी कि जब ये फंक्शन कॉल होगा तो हमारा ये स्टेटमेंट प्रिंट होगा। अब यहाँ पर आप ध्यान से समझिए, पहले तो एक चीज़ ये समझ लीजिए कि जब हम फंक्शन के अंदर फंक्शन डिफाइन करते हैं यानी कि नेस्टेड फंक्शन, ठीक है, ये रिकर्सन नहीं है, ध्यान रखना। रिकर्सन में क्या होता है, फंक्शन अपने आप को ही कॉल करता है। यहाँ पर ये क्या है, नेस्टेड फंक्शन है, यानी कि हमने फंक्शन के अंदर एक दूसरा फंक्शन डिफाइन किया है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, पहले तो इसको समझते हैं। यहाँ पर हम प्रोग्राम सेव करते हैं और रन करेंगे तो यहाँ पर देखिए रिजल्ट क्या आ रहा है, वन और यहाँ पर जो इसमें हमने प्रिंट स्टेटमेंट लिखा है ये रन नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ आपको पता चल चुका होगा, क्योंकि हमने माई फंक वन नाम को इसको हमने कॉल ही नहीं किया है, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर इसको भी हम कॉल करते हैं, तो इसी को हम कॉपी करते हैं और पेस्ट, और यहाँ पर हमने क्या किया, माई फंक वन नाम के फंक्शन को कॉल किया, ठीक है। ध्यान से समझना, अभी भी यहाँ पर हमें एरर मिलेगी, लेकिन क्यों मिलेगी, पहले तो देखिए एरर किस टाइप की मिल रही है, नेम एरर, यानी my func one is not define. क्यों नहीं डिफाइन है समझिए, क्योंकि यहाँ पर ये वाला जो हमारा फंक्शन है, यानी कि फंक्शन के अंदर जो फंक्शन है, तो ये जो डिफाइन किया गया है, तो जब तक हमारा माई फंक ये कॉल नहीं होगा, ठीक है, तब तक यहाँ पर इसका कोई मतलब नहीं है। और यहाँ पर हम इस फंक्शन को बाहर से एक्सेस नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर भी इसका जो स्कोप बनता है वो local scope बनता है। बात ध्यान से समझना, यहाँ पर इस फंक्शन को हम सिर्फ बाहर वाले फंक्शन से यहाँ पर कॉल कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर हमने कॉल किया, ठीक है। यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो फंक्शन डिफाइन है, डिफाइन करने के बाद हमें फंक्शन को कॉल करना होता है। तो हम यहाँ पर फंक्शन को कॉल करते हैं, तो अभी यहाँ पर ये सही है। यहाँ पर हम वन लगाते हैं और इसको यहाँ पर डिलीट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसको हमने डिलीट कर दिया। इसमें आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं हो, बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है। सेव किया, प्रोग्राम रन किया, तो यहाँ पर देखिए 150 भी रन हो रहा है और यहाँ पर माई फंक वन ये भी प्रिंट हो रहा है, ठीक है। यानी कि हमारे दोनों फंक्शन जो है ये कॉल हो रहे हैं, क्योंकि हमने क्या किया, सिर्फ माई फंक यानी कि इस वाले फंक्शन को कॉल किया और इस वाले फंक्शन ने क्या किया, अपना स्टेटमेंट एग्जीक्यूट किया और फिर उसके बाद इस वाले फंक्शन को भी कॉल कर दिया, क्योंकि यहाँ पर हमने नेस्टेड फंक्शन लगाए थे। I think यहाँ पर आपको क्लियर होगा कि जब भी हम फंक्शन के अंदर फंक्शन को कॉल करते हैं तो इसी तरह से फंक्शन को कॉल किया जाता है, ठीक है। अच्छा, अगर हम यहाँ पर इसको कट कर देते हैं और इसको अगर हम ऊपर रखते हैं, यहाँ से फंक्शन को कॉल करेंगे तो यहाँ पर हमें एरर मिलेगी। देखते हैं, यहाँ पर इसको सेव किया और रन करेंगे तो यहाँ पर देखिए एरर आ रही है। एरर क्यों आ रही है, क्योंकि यहाँ पर माई फंक वन जो है ये फंक्शन कॉल पहले हो चुका है, जबकि ये डिफाइन बाद में है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ऐसा नहीं करना है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब यहाँ पर जो चीज़ आपको हम समझा रहे हैं, लोकल एंड global scope की बात कर रहे हैं, तो क्या जो हमने एक्स नाम का वेरिएबल यहाँ पर बना रखा है जिसमें हमने वैल्यू हंड्रेड रखी है, क्या उसको हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं? चलिए यहाँ पर यूज करके देखते हैं। यहाँ पर हमने सीधे एक्स को प्रिंट कर दिया, तो इस हिसाब से रिजल्ट हमारा क्या आना चाहिए, इसका रिजल्ट आना चाहिए वन और इसका रिजल्ट क्या आना चाहिए, हंड्रेड आना चाहिए। तो यहाँ पर इसको सेव करते हैं और देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोनों लाइनें प्रिंट होंगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 150 भी हमारा प्रिंट हो रहा है, हंड्रेड भी प्रिंट हो रहा है। ये कैसे प्रिंट हो रहा है समझते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें एक्स नाम के वेरिएबल के, जहाँ पर इसको हमने डिक्लेयर किया है, तो ये क्या है, इसका स्कोप क्या है, local scope है। ध्यान से समझना, इसका स्कोप क्या है, local scope है। फिर यहाँ पर हमने इस वाले फंक्शन के अंदर इसको कैसे यूज कर लिया, तो यहाँ पर जो हमारा नेस्टेड फंक्शन है यानी कि माई फंक वन नाम का फंक्शन है, इसके लिए ये वेरिएबल ग्लोबल हुआ। इसके लिए ये वेरिएबल क्या हुआ, ग्लोबल हुआ, और एग्जैक्टली इसको बोलते हैं इनक्लोज्ड, जो कि हम आगे पढ़ने वाले थे। ये क्या है हमारा यहाँ पर इनक्लोज्ड स्कोप है इसका, क्लियर है। और इसका जो स्कोप है वाई नाम के वेरिएबल का, इसका क्या है, इसका स्कोप हमारा ग्लोबली है, जबकि इसका स्कोप क्या है, लोकल है। और इस वाले फंक्शन के लिए एक्स का जो स्कोप है वो क्या है, इनक्लोज्ड है, क्लियर है। बिल्ट इन के बारे में आगे हम समझेंगे जब हम मॉड्यूल इंपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये चीज आपको क्लियर हो गई। एक चीज और, अगर हम यहाँ पर इस वाले फंक्शन के अंदर एक और वेरिएबल बनाते हैं, यहाँ पर हमने आई नाम का एक वेरिएबल बनाया जिसमें वैल्यू रखी यहाँ पर हमने 500, तो क्या इस आई वाले वेरिएबल को हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं? देखिए यहाँ पर तो हम यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, एक्स प्लस आई कर दिया, लेकिन यहाँ पर हम इसको नहीं यूज कर सकते। क्यों नहीं यूज कर सकते? क्योंकि अब ये जो हमने आई वाला यहाँ पर वेरिएबल डिक्लेयर किया है, इसका भी स्कोप क्या है, local scope है, ठीक है। इसका स्कोप क्या है, लोकल है, जिसको हम इसके बाहर वाले फंक्शन में यानी कि इसके पेरेंट वाले फंक्शन में यहाँ पर हम यूज नहीं कर सकते। बात समझ में आ रही होगी आई थिंक, ठीक है। ये ऑर्डर होता है, ठीक है। जैसे जैसे हम ब्लॉक ऑफ कोड में घुसते चले जाएंगे हमारा जो स्कोप है वो लोकल होता जाएगा और उसके ऊपर वाला जो स्कोप होगा वो जो उसका पेरेंट होगा, ठीक है, जो उसका पेरेंट होगा उसकी सारी चीज़ें, सारे वेरिएबल हम यूज कर सकते हैं, लेकिन जो चाइल्ड है वो चाइल्ड का जो डेटा है वो पेरेंट एक्सेस नहीं कर सकता। ये बात आपको समझ आ गई होगी। लेकिन इसका एक सोल्यूशन है, वहां पर हम क्या करेंगे, ग्लोबल कीवर्ड का यूज करेंगे, अभी उसके बारे में हम बताएंगे आपको, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर समझ आ गई, यहाँ पर हम आई को एक्सेस नहीं कर सकते, ठीक है। एक चीज़ और, यहाँ पर जो हमारा ग्लोबल वेरिएबल होता है और जब हम लोकल वेरिएबल बनाते हैं तो दोनों डिफरेंट होते हैं। डिफरेंट होने का मतलब क्या है कि अगर यहाँ पर हमने y नाम का वेरिएबल बनाया जिसमें वैल्यू हमने 50 रखी है, तो अगर यहाँ पर भी हम y नाम का एक वेरिएबल बनाए जिसमें वैल्यू 100 रखें तो यहाँ पर ये दोनों डिफरेंट है। देखिए यहाँ पर हमने इसको y कर दिया और यहाँ पर भी इसको हमने y कर दिया, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। यहाँ पर जो y है इसकी वैल्यू कितनी है, 50 है, और यहाँ पर जो हमने y नाम का वेरिएबल डिक्लेयर किया इसकी वैल्यू कितनी है, 100 है। और प्रिंट हमने किसको किया, y को, यहाँ पर y प्लस आई को, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पर एक बार फिर से प्रोग्राम रन करते हैं और आपको आउटपुट दिखाते हैं। यहाँ पर इसका आउटपुट क्या आ रहा है, यहाँ पर देखिए 100 एंड 600 आ रहा है, यानी कि ये जो y है इसकी वैल्यू को प्रिंट कर रहा है और यहाँ पर जो ये 600 आ रहा था इसकी वजह से आ रहा था, ये i और ये y यहाँ पर यूज हो रहा है। तो यहाँ पर ये जो हमारा y नाम का वेरिएबल है इसका स्कोप ग्लोबल है और ये जो y नाम का वेरिएबल है इसका स्कोप लोकल है और ये दोनों एक दूसरे से डिफरेंट हैं, ठीक है। आई थिंक यहाँ पर आप बात समझ चुके होंगे। यहाँ पर वैल्यू ओवरराइड नहीं होगी, क्लियर है। और जैसा कि आपको पता है कि इस y नाम के वेरिएबल को हम ग्लोबली एक्सेस नहीं कर सकते, बाहर फंक्शन के बाहर एक्सेस नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन अगर एक्सेस करना चाहें तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ग्लोबल कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। किसका, ग्लोबल कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे और जिस वेरिएबल को हमें ग्लोबल एक्सेस करना हो यानी कि ग्लोबल वेरिएबल बनाना हो local scope से, तो उसके लिए ग्लोबल कीवर्ड यूज करके यहाँ पर हम उस फंक्शन को इस तरीके से रखेंगे। तो अभी यहाँ पर हमने क्या किया, y नाम के वेरिएबल को यहाँ पर हमने ग्लोबल एक्सेस कर दिया। अब जो हमारा y है इसे हम बाहर भी एक्सेस कर सकते हैं, फंक्शन के बाहर भी एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि y नाम का जो वेरिएबल है ये ग्लोबल हो चुका है, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं। यहाँ पर हमने प्रिंट किया y की वैल्यू, ठीक है, किसकी वैल्यू प्रिंट कर रहे हैं, y की, और यहाँ पर सेव करते हैं और प्रोग्राम को रन करेंगे तो पहले क्या प्रिंट हो रहा है 50, फिर क्या प्रिंट हो रहा है 100, फिर क्या प्रिंट हो रहा है 600। अब ये कैसे हो रहा है समझिए। तो यहाँ पर 50 क्यों प्रिंट हुआ, क्योंकि फंक्शन को हमने कॉल किया यहाँ पर, ठीक है, फंक्शन हमने कहाँ कॉल किया, यहाँ पर, और हमने ये y को पहले ही प्रिंट कर लिया तो इस वजह से ये डायरेक्ट 50 यहाँ पर प्रिंट हुआ। और अगर इस प्रिंट स्टेटमेंट को हम फंक्शन कॉल करने के बाद में रखेंगे तब यहाँ पर हमारा जो y नाम का वेरिएबल है तब उसकी वैल्यू चेंज होगी और अभी यहाँ पर y में क्या प्रिंट होगा, 100 प्रिंट होगा। देखिए यहाँ पर प्रोग्राम फिर से रन करते हैं तो देखिए 100, 600 एंड 100। अब यहाँ पर y में 100 क्यों प्रिंट हो रहा है इसको समझते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर इसको हम जो माइनस करते हैं आपको आई थिंक दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो y में 50 था, लेकिन यहाँ पर हमने क्या किया, y को ग्लोबल एक्सेस कर दिया और y की वैल्यू हमने चेंज कर दी, ठीक है। और फिर यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने Y को प्रिंट किया तो यहाँ पर y में 100 हमें मिला, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखना कि ग्लोबल वेरिएबल की वैल्यू हम local scope से चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हमें ग्लोबल जो कीवर्ड है ये यूज़ करना पड़ेगा। अगर थोड़ी देर के लिए यहाँ पर हम ग्लोबल कीवर्ड हटा देते हैं और अब प्रोग्राम रन करेंगे तो अभी भी यहाँ पर हमारा 50 ही रन होगा, ठीक है, 100 नहीं आएगा क्योंकि हमने ग्लोबल कीवर्ड यूज़ नहीं किया था। बात समझ में आ गई। अच्छा, अगर यहाँ पर हम एक काम ये करते हैं, वैसे तो यहाँ पर देखिए y is equal to hundred, ये यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हमने वेरिएबल को डिक्लेयर भी किया है और असाइनमेंट भी किया है, ठीक है। लेकिन इसको ऐसे ना लिख करके अगर हम ऐसे लिख दें y plus is equal to fifty, y plus is equal to fifty, तो ये यहाँ पर एरर देगा। क्यों देगा? क्योंकि अगर हम असाइनमेंट ऑपरेटर यूज कर रहे हैं इस तरीके से, तो इसका मतलब ये हुआ कि y नाम का जो वेरिएबल है ये पहले से ही डिक्लेयर होना चाहिए, जो कि यहाँ पर डिक्लेयर नहीं है। यहाँ पर ग्लोबली डिक्लेयर है, ध्यान से समझना, ग्लोबली क्या है, डिक्लेयर है, लेकिन यहाँ पर वैसे तो हम local scope में ग्लोबल वेरिएबल को एक्सेस कर सकते हैं लेकिन उसकी वैल्यू नहीं चेंज कर सकते। अब ये असाइनमेंट का मतलब ये हो गया कि वैल्यू चेंज हो रही है, वाई में जो पहले से फिफ्टी है और जो हम फिफ्टी असाइन कर रहे हैं तो वाई की वैल्यू हंड्रेड हो जानी चाहिए, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि हम ग्लोबल वेरिएबल को local scope से उसको हम चेंज नहीं कर सकते। क्लियर है? बस यहाँ पर हमें क्या करना है, अगर चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें ग्लोबल कीवर्ड लगाना पड़ेगा और उस वेरिएबल को ग्लोबल यहाँ पर बताना पड़ेगा। अब यहाँ पर हम इसमें चेंजेस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि ग्लोबल वेरिएबल की वैल्यू local scope से चेंज कर सकते हैं। ये बात आपको समझ आ गई। तो यहाँ पर हमने कई सारे पॉइंट क्लियर किए। एक तो नेस्टेड फंक्शन यानी फंक्शन के अंदर फंक्शन डिफाइन करना, दूसरा local scope, global scope, local global variable को हम लोकली जो है उसको चेंज नहीं कर सकते उसकी वैल्यू को, ठीक है। ये सारी चीज़ हमने देखी। चलिए वापस आते हैं नोट्स की तरफ एक बार। तो यहाँ पर भी वही चीज़ बताई गई है। फिर उसके बाद बात करते हैं global scope की। तो यहाँ पर x is equal to three hundred, ये क्या है, ग्लोबल है और इसको हम कहीं भी किसी भी फंक्शन में आराम से यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। फिर उसके बाद है नेमिंग वेरिएबल, तो इसके बारे में भी आपको हमने बता दिया। नेमिंग वेरिएबल का मतलब ये है कि अगर हमने x नाम का वेरिएबल global scope से बनाया है तो इसको हम local scope से भी बना सकते हैं और दोनों क्या है, एक दूसरे से डिफरेंट होंगे, ठीक है। ये हमने प्रैक्टिकल आपको बताया है। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, फिर बात करते हैं ग्लोबल कीवर्ड की। तो ग्लोबल कीवर्ड के बारे में भी जस्ट अभी आपको हमने बताया कि अगर हम local scope में किसी वेरिएबल को ग्लोबली बनाना चाहें तो उसके लिए ग्लोबल कीवर्ड यूज करेंगे और फिर हम यहाँ पर उसमें चेंजेस भी कर सकते हैं और उसको ग्लोबली एक्सेस भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर चीज़ें बिल्कुल आसान है, बस आप आराम से समझते जाइए और जितना हम बताते जाएं उसकी प्रैक्टिस करते जाइए, ठीक है, रटने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर आई थिंक आपका जो लोकल एंड ग्लोबल से रिलेटेड जितने भी डाउट थे क्लियर हो गए होंगे। Local scope and global scope क्या होता है, जब हम फंक्शन के अंदर फंक्शन डिफाइन करते हैं तो यहाँ पर कौन से वेरिएबल को कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, कहाँ नहीं यूज़ कर सकते, ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। तो क्या होता है एग्जाम में छोटे छोटे जो है प्रोग्राम बने होते हैं और उसका हमें आउटपुट बताना होता है कि इसका आउटपुट क्या आएगा, जहाँ पर लोकल एंड ग्लोबल से रिलेटेड क्वेश्चन हमें देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इस वीडियो में हमने लोकल एंड global scope के बारे में समझा है और अगली वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे पाइथन मॉड्यूल्स, और मॉड्यूल्स में यहाँ पर हमें काफ़ी कुछ सीखने को नया मिलेगा जिसमें हम मॉड्यूल वगैरह इंपोर्ट करना देखेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.